अस्सलाम वालेकुम students, I am Zainab Fatima, your science teacher. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम पढ़ रहे थे लेंस, हम पढ़ रहे थे unit number 10 which is Light. उसमें अब तक हमने दोनों तरह के लेंस भी पढ़ लिए और ये भी पढ़ लिया कि Reflection और Refraction क्या होता है। दोनों के इफेक्ट डिफरेंट तरह के थे और दोनों की एग्जाम्पल्स भी हमने पढ़ ली। अब हम देखेंगे कि लेंस काम किस तरह करता है और उसकी क्या डिटेल्स हैं। तो आइए शुरू करते हैं। So how does a lens work? Light travels in a straight line and it passes, and when it passes through a lens it refracts. अब यहाँ पर क्योंकि पासिंग की बात हुई है, इसका मतलब Light जब पास करती है लेंस में से तो वो रिफ्रैक्ट करती है। अगर Light स्ट्राइक करती है लेंस को तो वो रिफ्लेक्ट करेगी। अब हमने पढ़ा कि Refraction क्या है। Refraction is the slight change in direction of light. अब light travels in a straight line और रिफ्रैक्ट करके स्लाइटली बेंड हो जाती है, मतलब अपनी डायरेक्शन को थोड़ा सा चेंज कर लेती है। हमने पिछले लेक्चर में पढ़े लेंस। लेंस दो तरह के थे, convex lens and concave lens. हमने ये भी पढ़ा कि लेंस या तो Light को कन्वर्ज कर देता है या डाइवर्ज कर देता है, मतलब या तो सब रेज को एक जगह मिला देता है या सारी रेज को बिखेर देता है। अब हम देखते हैं कि किस तरह से Refraction होती है। नंबर ए is के Light आते हुए बेंड कर जाए इनवर्ड, ये होगा तो इसको कहेंगे converging. The light rays are converging. और हमने पढ़ा कि कन्वर्जिंग लेंस हैं हमारे पास Convex lens. दोबारा मैं रिपीट कर देती हूँ आपके लिए कि जब Light रेज आ रही हों और हमने उनकी डायरेक्शन को इनवर्ड कर्व किया, मतलब जब Light रेज इनवर्ड की तरफ बेंट हुई और या फिर हम कह सकते हैं रिफ्रैक्ट हुई, तो इस प्रोसीजर को हम कहेंगे the process of converging, और ये होता है Convex lens में। सेकंड है कि हमारी Light रिफ्रैक्ट करती है आउटवर्ड, इसको हम कहेंगे कि Light डाइवर्ज कर गई है, और ये होता है Concave lens में। अब दोबारा एक दफा सुन लें, Light रेज जब आती हैं तो वो दो तरह से रिफ्रैक्ट कर सकती हैं, या तो वो रिफ्रैक्ट करेंगी अंदर की तरफ या बाहर की तरफ। जब वो अंदर की तरफ बेंट होंगी तो उसको हम कहेंगे कन्वर्ज होना, और ये होता है Convex lens में।
अगर तो Light रेज बाहर की तरफ बेंड करेंगी तो उसको हम कहते हैं डाइवर्ज होना, और ये होगा Concave lens में। अब दोनों कन्वेक्स और कंकेव में Light की कन्वर्जिंग एंड डाइवर्जिंग को हम डिटेल में पढ़ने जा रहे हैं, तो बहुत ध्यान से सुनते रहिएगा। नंबर वन है Convex lens. जैसा मैंने आपको बताया, convex lens is thick in the middle and thin in the edges. ये हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा। अब हमने ये भी पढ़ लिया कि Light को कन्वर्ज करता है Convex lens. तो यहाँ आपके सामने Light रेज आ रही हैं और आके अंदर की तरफ रिफ्रैक्ट हो रही हैं, मतलब कन्वर्ज हो रही हैं। अब यहाँ पर तीन इस तरह की टर्म्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। मैं आपके लिए पहले रीड कर देती हूँ। P stands for the centre of lens. ये आपके सामने लेंस है और इसके बीच के पॉइंट को हमने P से रिप्रेजेंट किया है, capital P. Second is F. F is focal point. ये रहा आपका कैपिटल F जिसको हम कहते हैं फोकल पॉइंट। अब ये क्या होता है? The point where all the rays meet after refraction. मतलब ऐसा पॉइंट कि जब सारी Light रेज रिफ्रैक्ट करके एक जगह पर मिलेंगी, उस पॉइंट को हम कहते हैं फोकल पॉइंट। ये थी हमारी Light रेज जो बिल्कुल लेंस के मिडल से रिफ्रैक्ट करती हैं और रिफ्रैक्ट करके सब एक ही पॉइंट पे इकट्ठी होती हैं जिसको हम कह रहे हैं focal point, and we will represent it with a capital F. अब हमारी थर्ड टर्म क्या है? Small F, focal length. Small F से रिप्रेजेंट किया गया है फोकल लेंथ को। It is the distance between P and F. P था हमारा centre of lens and F was the focal point, जहां पर सारी रिफ्रैक्टेड रेज कंबाइन कर रही हैं एक दूसरे के साथ। इन दोनों पॉइंट्स के बीच के डिफरेंस को हम कहते हैं focal length and it is represented by a small f. The distance between the centre of lens and the focal point, जहां पर सारी रेज इकट्ठी होती हैं रिफ्रैक्ट होने के बाद, इसको हम कहते हैं फोकल लेंथ। अब आपने देख लिया कि Convex lens में किस तरह रेज आ रही थी, किस तरह से कन्वर्ज हुई और किस पॉइंट पर जाकर मिली। उस पॉइंट को फोकल पॉइंट कहते हैं। लेंस के मिडल को P से रिप्रेजेंट किया जाता है और P और F के डिस्टेंस को हम कहते हैं the focal length. ये था हमारा Convex lens में Light की Refraction का और कन्वर्जिंग का प्रोसेस। अब देखते हैं कि इसके बरअक्स जो Concave lens है वो किस तरह से Light रेज को डाइवर्ज करता है।
Concave lens. Concave lens की डायग्राम भी आपके सामने है। पिछले लेक्चर में इसकी डेफिनेशन में हमने पढ़ा कि concave lens is thin in the middle and thick at the edges, जो कि Convex lens के बिल्कुल ऑपोजिट है। फिर से देख लें कि ये वाली जो आपकी विड्थ है वो बीच से ज्यादा है, इसका मतलब Concave lens बीच में से थिन होगा और साइड से मतलब एजेस से थिक होगा। अब इसने Light को डाइवर्ज करना है। Light रेज इनिशियली इस तरह की लाइन से रिप्रेजेंट हो रही हैं और वो बिल्कुल बीच में जाके रिफ्रैक्ट कर रही हैं और सारी Light रेज डिफरेंट डायरेक्शंस में रिफ्रैक्ट करेंगी। ये रे हमारी इस तरफ रिफ्रैक्ट कर रही है, ये वाली रे हमारी यहाँ पर, ये वाली रे थोड़ी सी नीचे, ये वाली रे हमारी ज्यादा नीचे और सबसे नीचे ये वाली रे रिफ्रैक्ट कर रही है। अब क्योंकि सारी रेज डाइवर्ज हो रही हैं तो फिर फोकल पॉइंट कैसे निकलेगा? फोकल पॉइंट तो वो पॉइंट होता है जहां सब रिफ्रैक्टेड रेज ने कंबाइन होना होता है। सबसे पहले P, capital P is the centre of lens. जैसा कन्वेक्स में था बिल्कुल उसी तरह P will be the centre of lens. Capital F is the focal point. Focal point वही है जो पहले था, the point where refracted rays combine. मगर यहाँ पर क्योंकि हमारी सारी रेज डाइवर्ज कर गई हैं और उनके कंबाइन होने का कोई चांस नहीं है, तो यहाँ फोकल पॉइंट को निकालने का एक तरीका है। जिस पॉइंट से वो रिफ्रैक्ट हो रही हैं उस पॉइंट से हम पीछे की तरफ इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करेंगे। जब हम इमेजिनरी लाइंस ड्रॉ करेंगे रिफ्रैक्टेड पॉइंट्स से, तो सारी इमेजिनरी लाइंस एक पॉइंट पे आके मिल जाएंगी और इस पॉइंट को हम कहते हैं फोकल पॉइंट। तो आपने देखा Convex lens का फोकल पॉइंट lens के इस तरफ था और Concave lens का फोकल पॉइंट lens के पीछे की साइड पे पड़ रहा है। तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी? Found by tracing the refracted rays back through the lens. Found by tracing the refracted. Found by tracing का मतलब है यहाँ पर जहां रिफ्रैक्ट कर रही है रे, हमने उसको ट्रेस करना है पीछे की तरफ। बैक थ्रू the lens, ये लेंस है और ये रिफ्रैक्टेड रे हम वापस पीछे की तरफ ड्रॉ कर रहे हैं। डॉटेड लाइन का मतलब यही है कि this is the imaginary line. अब इमेजिनरी तमाम लाइंस जो हमने रिफ्रैक्टेड पॉइंट से पीछे की तरफ ली वो एक ही पॉइंट पर जाके कंबाइन की और उसको हमने कैपिटल एफ मतलब फोकल पॉइंट का नाम दे दिया। अब फोकल लेंथ यहाँ पर उसी तरह कैलकुलेट होगी जिस तरह हमने Convex lens में की थी।
Small f represents focal length, which is the distance between the center of lens P and the focal point F. This will be the focal length of concave lens. अब आपने देखा Convex lens किस तरह कन्वर्ज करता है रेस को और Concave lens किस तरह डाइवर्ज करेगा रेस को। लास्ट में हमारे पास कुछ ऐसी डेफिनेशंस हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारे आने वाले लेक्चर्स के लिए, तो आइए जल्दी से वो भी कॉन्सेप्ट ले लेते हैं। Number one is a prism. Prism की डेफिनेशन क्या है मैं आपके लिए रीड करती हूँ। A transparent optical element with flat polished surfaces that refract light. अब यहाँ पर Prism है एक ट्रायंगुलर शेप, आपके सामने डायग्राम में भी बना हुआ है, a triangular shaped transparent material, ठीक है। अब आपने कंफ्यूज नहीं होना कि polished surfaces, flat polished surfaces से हमने देखा कि यूजुअली Light रिफ्लेक्ट करती है, मगर यहाँ पर ये रिफ्रैक्ट ही करेगी क्योंकि ये एब्जॉर्बेबल मटेरियल से बनाया जाता है। तो हमने रिफ्रैक्ट को हाईलाइट कर लिया कि Prism ट्रायंगुलर शेप का एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है कि जिसमें से जब Light पास करेगी तो वो रिफ्रैक्ट कर जाएगी। ये Refraction क्यों होती है? वही लॉजिक है जो हमने पहले पढ़ा था। एयर में Light की स्पीड बहुत तेज होती है, जब वो एक डेंसर मीडियम में एंटर करेगी तो उसकी स्पीड स्लो हो जाएगी और डायरेक्शन थोड़ी सी बेंड हो जाएगी, जिस तरह आपके सामने है। मगर यहाँ एक और इंटरेस्टिंग बात है, वो है हमारा Spectrum. अब Spectrum क्या है? The ray of white light that passes through a prism is split into different colors. This continuous spread is called a spectrum. जब एक white Light इनिशियली हमारे पास आने वाली Light है वाइट, ये वाइट Light जब एक थ्री डी Prism, मतलब एक मोटा सा थ्री डी ऑब्जेक्ट है Prism, इसमें से पास करती है तो फर्स्टली ये थोड़ी सी डाइवर्ज करेगी कुछ कलर्स में और फिर ये और डाइवर्ज कर जाएगी, तो एंड में रिफ्रैक्टेड रेज तकरीबन कोई सेवन से एट तक बनती हैं और इन सब के कलर्स होते हैं डिफरेंट। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि हमने वाइट Light Prism में से गुजारी थी, मगर उसके ऑपोजिट साइड पर हमारे पास इतने डिफरेंट कलर्स कैसे आते हैं। अभी के लिए आपने सिर्फ ये याद रखना है कि Prism क्या होता है और जब ये इसमें से वाइट Light पास करती है, ये डिफरेंट कलर्स में डिस्ट्रीब्यूट या स्प्लिट हो जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? Spectrum. ये दो कॉन्सेप्ट्स आपने अभी के लिए अपने दिमाग में रखने हैं। Prism is a triangular transparent object जिसमें से वाइट Light पास करेगी तो it will split into different colours and this split of different colours is called a spectrum. Next lecture में हम ये पढ़ेंगे कि Spectrum बनता क्यों है और हम इसकी ज्यादा डिटेल भी पढ़ेंगे, मगर अभी के लिए उम्मीद है कि जो कॉन्सेप्ट हमने पढ़े वो आपको समझ आ गए हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज।